नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल career point पर। मैं अनिल कुमार आपका सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए सामान्य विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स को कंप्लीट करने में आपकी मदद करेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम जैसे कि आपका RRC group D, SSC, CGL, CHSL, MTS सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक लगाइए और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर लगाइएगा कमेंट बॉक्स में, ताकि आपके जितने भी डाउट हैं वो साथ साथ क्लियर होते चलें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों में जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी करें सभी के साथ में शेयर जरूर करना। और याद रखिएगा, अगर आप चैनल पर नए पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलता रहे। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। तो चलिएगा वीडियो को शुरू करते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर लगाइएगा कमेंट बॉक्स में। तो देखते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। तो जैसे देखिएगा हमने बताया था आपको वीडियो को लाइक कर दीजिए एक बार। तो देखिए आप ऐसे आंसर क्या होगा फटाफट कमेंट कर दीजिए। एक शुद्ध प्रतिरोध परिपथ का पावर फैक्टर क्या है? तो देखिए क्या होता है, एक। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक शाकाहारी को अपने शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस कहाँ से मिल सकता है? जो शाकाहारी होते हैं उनको फास्फोरस देखिए कहाँ से मिलता है, सोयाबीन से। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, सोयाबीन यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, बीसीजी टीके किस रोग के विरोध में लगाए जाते हैं? तो देखिए किस रोग के विरोध में, ट्यूबरक्लोसिस के। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी है। तो देखिए यहाँ पे सही आंसर होगा आपका आंखों की। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारे भोजन में संग्रहात्मक खाद्य पदार्थ है, कौन सा होता है? देखिए संग्रहात्मक खाद्य पदार्थ, सही आंसर होगा विटामिन एवं खनिज। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक चुंबकीय क्षेत्र विक्षेपित करता है, किसको करता है? देखिए अल्फा एवं बीटा कण को। ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा विटामिन घाव भरने में सहायक है? तो देखिए सही आंसर होगा जी फ्रेंड्स, सभी ऑप्शन जो है रोंग है। तो देखिए घाव बनने में जो है विटामिन के सहायक होता है, ठीक है। तो ऑप्शन जो है हमारे सभी रोंग है, मिसप्रिंट है यहाँ पे। तो विटामिन के जो है घाव बनने में सहायक होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसकी वेदन क्षमता सबसे अधिक है? तो देखिए किसकी है, गामा किरणों की। ऑप्शन सी आपका सही होगा, गामा किरणों की वेदन क्षमता सबसे अधिक होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य में ऊर्जा किस प्रक्रिया में पैदा होती है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा हाइड्रोजन का संलयन प्रक्रिया से। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों देखिए सूर्य से हमें जो है विटामिन डी मिलता है, ठीक है, और विटामिन डी जो है हमें मछली के यकृत के तेल से भी मिलता है। जो मछली का यकृत होता है उसके तो तेल होता है उससे भी हमें विटामिन डी मिलता है, और सूर्य की रोशनी होती है उससे भी। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक जलवाहित रोग है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा दस्त। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, दस्त एक जलवाहित रोग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्लूकोमा मानव शरीर के किस अंग की बीमारी है? फटाफट कमेंट करिए सही आंसर। तो देखिए यहाँ पे सही आंसर होगा आंखों की, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है। तो देखिए विटामिन ए जो है यकृत के अंदर संचित होता है, ऑप्शन ए यकृत आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शरीर के किस अंग में समस्या होने पर डायलिसिस दी जाती है? तो देखिए किस अंग में? किडनी में। ऑप्शन डी वृक्क या किडनी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए आवश्यक यंत्र कौन सा है? तो सही आंसर होगा बैरोमीटर से जो है वायुमंडलीय दाब को मापते हैं, ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, परमाणु में नाभिक परिवर्तनों के फलस्वरूप तरंग या किरणें कौन सी हैं? तो देखिए कौन सी? गामा किरणें हैं, ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यूरेनियम 235 नाभिक में क्या होते हैं? तो देखिए क्या होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या, कुल संख्या जो है 235 होती है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या 235 होती है यूरेनियम 235 के नाभिक के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रतिध्वनि मूल ध्वनि से अलग तब सुनाई पड़ती है जबकि ध्वनि स्रोत व परावर्तक सतह के मध्य न्यूनतम अंतराल हो। तो न्यूनतम अंतराल कितना होना चाहिए? तो देखिए सही आंसर होगा 17 मीटर, ऑप्शन बी 17 मीटर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, समुद्र में डूबी वस्तुओं का पता लगाने हेतु प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? तो देखिए किस प्रयोग का, किसका प्रयोग किया जाता है? सोनार का। ऑप्शन बी आपका सही होगा, सोनार यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन करती है? तो देखिए यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा विद्युत मोटर, ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, किस ग्रह को लाल ग्रह कहते हैं? फटाफट कमेंट करिए। तो देखिए सही आंसर होगा आपका मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है दोस्तों। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, उस ग्रह का नाम जिसमें सूर्य पश्चिम में उदय होता है। तो सही आंसर होगा देखिए यूरेनस। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, यूरेनस यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का साधन है। तो देखिए कृत्रिम उपग्रह जो होते हैं उनके अंदर विद्युत ऊर्जा का साधन क्या होता है? चलिए देखिए डायनेमो। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, डायनेमो यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायरस के कारण नहीं होती है? तो आपका सही आंसर होगा टाइफाइड। बाकी सभी जो है खसरा, सार्स और चेचक वायरस के द्वारा होने वाली बीमारियां हैं, ये सभी जो है वायरस के द्वारा होती हैं, ठीक है। और टाइफाइड एक ऐसी बीमारी है जो वायरस के द्वारा नहीं होती। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, एक प्रकाश उत्सर्जित डायोड बनाया जा सकता है किससे? फटाफट कमेंट करिए। सही आंसर होगा देखिए गैलियम आर्सेनाइड से। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सिलिकॉन और जर्मेनियम अर्धचालक हैं। तो सही आंसर होगा टेट्रावेलेंट। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, टेट्रावेलेंट यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, त्वरित ऊर्जा पाने के लिए एक एथलीट को लेना चाहिए। तो यहाँ पे सही आंसर होगा देखिए कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए दोस्तों त्वरित ऊर्जा पाने के लिए एक एथलीट को। ऑप्शन ए कार्बोहाइड्रेट आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए हमने आपको बताया था, क्वेश्चन भी आ गया है, सूर्य की रोशनी से हम प्राप्त करते हैं। तो देखिए विटामिन डी जो है हम सूर्य की रोशनी से प्राप्त करते हैं। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। और इसके अलावा जो है हम विटामिन डी को मछली के यकृत के तेल से भी प्राप्त कर सकते हैं प्रचुर मात्रा के अंदर, ठीक है। तो मछली का जो यकृत होता है उसके तेल से भी हम विटामिन डी प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा होता है? तो देखिए आपका सही आंसर हो जाएगा इंसुलिन की कमी से जो है डायबिटीज होती है दोस्तों। ऑप्शन बी आपका सही होगा, डायबिटीज यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दूध का घनत्व निम्न उपकरण के द्वारा मापा जाता है। तो सही आंसर होगा लैक्टोमीटर। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, लैक्टोमीटर यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिस्मोग्राफ से क्या मापा जाता है? तो सही आंसर होगा भूकंप की तीव्रता को। ऑप्शन ए सही होगा, सिस्मोग्राफ से जो है भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं?
तो देखिए सही आंसर होगा एक्टिओमीटर, ऑप्शन सी एक्टिओमीटर सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए सही आंसर होगा रोएंटजन के द्वारा जो है एक्सरे का आविष्कार किया गया था दोस्तों। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, रोएंटजन राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, रिएक्टर स्केल निम्नलिखित की तीव्रता को नापता है। तो देखिए सही आंसर होगा भूकंप, ऑप्शन ए भूकंप यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? तो देखिए सही आंसर होगा कैलोरी में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, खाद्य ऊर्जा को कैलोरी में माप सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सर सी वी रमन को उनके डैश कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। तो देखिए किस कार्य के लिए सर सी वी रमन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था, फटाफट कमेंट करिए। तो देखिए सही आंसर हो जाएगा प्रकाश की प्रकीर्णन के आधार पर, ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए किसने किया था? जे एल बेयर्ड के द्वारा जो है टेलीविजन का आविष्कार किया गया था। ऑप्शन सी सही होगा, जे एल बेयर्ड। नेक्स्ट देखिए, रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो देखिए किस लिए, जहाजों, वायुयान आदि को ढूंढने के लिए एवं उनके मार्ग निर्देशन के लिए रडार का जो है प्रयोग किया जाता है। और इनका प्रयोग जो है नो, जो नौसेना होती है उनके द्वारा किया जाता है। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि रडार का प्रयोग जो है कौन करते हैं, तो दोस्तों जो नौसैनिक होते हैं, जो नाव चलाते हैं, जो भी हैं वो उनका प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका सही होगा, रडार का प्रयोग जो है जहाजों, वायुयान आदि को ढूंढने एवं मार्ग निर्देशन के लिए किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, लैक्टोमीटर एक प्रकार का है। लैक्टोमीटर क्या होता है? देखिए हाइड्रोमीटर होता है दोस्तों, ऑप्शन ए सही होगा, हाइड्रोमीटर यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, डायबिटीज बीमारी शरीर के जिस अंग को प्रभावित करती है वह कौन सा है? देखिए कौन सा, पेंक्रियाज, ऑप्शन ए सही होगा, पेंक्रियाज यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, डैश रोग पानी के माध्यम से होता है। तो देखिए हैजा जो है पानी के माध्यम से होने वाला रोग है, ऑप्शन डी सही होगा, हैजा यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु से होता है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा सभी के सभी जो है मम्प्स, पीलिया, चेचक, ये तीनों जो है विषाणु के द्वारा होने वाले रोग हैं दोस्तों। तो ऑप्शन डी आपका सही होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, एक किलोग्राम वायु को संपीड़ित में संपीड़ित करने के लिए किया गया कार्य न्यूनतम होगा जब सूचकांक का मान, तो सूचकांक का मान क्या होगा? तो देखिए सही आंसर होगा 1.41, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक यंत्र जो दशमलव को द्विआधारी अंक में बदलता है, तो कौन सा यंत्र है? देखिए एनकोडर। एनकोडर जो है दशमलव को द्विआधारी अंक में बदल देता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आर्द्रता मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो सही आंसर होगा हाइग्रोमीटर। ऑप्शन सी हाइग्रोमीटर यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रमण उत्पन्न करता है, तो देखिए कौन करता है? मलेरिया। ऑप्शन डी मलेरिया यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, रेलगाड़ियों में डायनामीटर कार का प्रयोग होता है, तो देखिए डायनामीटर कार का प्रयोग जो है पटरियों की अवस्था को रिकॉर्ड करने के लिए जो है डायनामीटर कार का प्रयोग किया जाता है रेलगाड़ियों के अंदर, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नियॉन लैंप का आविष्कार निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? तो यहाँ पे सही आंसर होगा सैमुअल कोहेन। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नियॉन लैंप का आविष्कार जो है सैमुअल कोहेन के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण, देखिए सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम का प्रस्तुत करता है, तो देखिए सही आंसर होगा न्यूटन। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। गुरुत्वाकर्षण नियम का प्रस्तुत करता कौन है? न्यूटन। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में भेड़ की सबसे ऊंची नस्ल है, तो भारत के अंदर देखिए सबसे ऊंची नस्ल भेड़ों की कौन सी है? देखिए नेलोर। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। भारत के अंदर भेड़ की सबसे ऊंची नस्ल जो है नेलोर नस्ल है, तो दोस्तों ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों हमारे क्वेश्चन जो है आज के कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, फटाफट इस वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ताकि वो लोग भी जुड़कर अपने एग्जाम के यहाँ पर तैयारी कर सकें। अगर आप भी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और दोस्तों फटाफट अपना स्कोर करिए, कमेंट करके हमें बता दीजिए आपका स्कोर क्या रहता है आज का। और दोस्तों साथ में ये भी बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे, ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।